नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए।
आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं थ्री फेज़ लोको में जो HB-1 panel लगा है उसके बारे में। थ्री फेज़ लोको में जो एच बी पैनल है ये कहाँ लगा है, इसकी एम सी बियाँ कैसे रीसेट वगैरह करते हैं इसके बारे में। तो जैसे ये आपका इधर कैब वन है, इधर कैब टू है। कैब वन में लोको पायलट इधर बैठा है, असिस्टेंट इधर बैठा है, बीच में यहाँ पे एक कॉरिडोर है, ठीक है, ये आपका कॉरिडोर हो गया। तो कैब वन में लोको पायलट के पीछे जो होता है इसको बोलते हैं मशीन रूम नंबर वन और दूसरा वाला मशीन रूम नंबर टू हो जाएगा। अब जब थ्री फेज़ लोको में डब्ल्यू ए पी सेवन और ए जी नाइन में जब कैब वन से आप कॉरिडोर में आएंगे तो सबसे पहले जो पैनल मिलता है वो होता है एच बी वन और उसके बगल लगा होगा एस बी वन, ठीक है। और भी कारी कई सारी चीज़ें हैं, उसके बारे में बाद में चर्चा होगी। और कैब टू साइड से अगर कॉरिडोर में एंट्री करेंगे तो सबसे पहले रहेगा एच बी टू और उसके बाद S B two. W A P five में ये चेंज हो जाता है, पहले एंट्री करते ही एस बी वन होता है, फिर एच बी वन होता है, थोड़ा सा इसमें चेंज है। और जिसमें होटल लोड लगे हैं ए पी सेवन वगैरह में, उसमें चूँकि यहाँ पे होटल लोड कन्वर्टर लगाया गया है तो उसमें एच बी वन यहाँ से हटा के यहाँ मशीन रूम नंबर टू में रख दिया गया है, सिर्फ उस लोको में जिसमें हाँ होटल लोड लगाया है। यहीं पे आपका एम आर वन का टैंक होता है तो वो एम आर वन का टैंक भी मशीन रूम नंबर टू में चला गया है और एच बी वन भी चला गया है, ताकि यहाँ पे स्पेस खाली हो जाए और यहाँ पे होटल लोड कन्वर्टर लगाया जा सके, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये जो एच बी वन है इसको बोला क्या जाएगा। एच बी वन को कहते हैं auxiliary cubicle, auxiliary cubicle. H B मतलब ऑक्सिलरी क्यूबिकल है, वन है तो ऑक्सिलरी क्यूबिकल नंबर वन। अब इसमें जो एम सी बी लगी हैं, चाहे वो सिंगल फेज़ हो चाहे थ्री फेज़ वाली हो, अगर इनको हमको ट्रिप करना है या रीसेट करना है, ट्रिप एंड रीसेट दोनों के लिए क्या करना है, केवल केवल आपको वी सी बी ओपन करने की ज़रूरत है, सी ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है। सी ऑफ नहीं किया जाएगा, केवल वी सी बी ओपन करके काम हो जाएगा। अब बात करते हैं HB-1 panel में लगा क्या क्या है। तो जब हम एच बी वन पे पहुंच गए, लोकेशन आपको बता दिया है, जब HB-1 panel पे पहुंचे, हमने उसका दरवाज़ा खोला, तब आप देखेंगे सबसे ऊपर ग्लास में एक ग्लास लगा होगा, ठीक है, ग्लास के अंदर कुछ चीज़ें लगी होंगी और सबसे नीचे भी ग्लास के नीचे अंदर कुछ चीज़ें लगी होंगी, उनसे हमको कोई मतलब नहीं रहता है, फिर भी जाने रहिए। एक इस तरफ 41 नंबर का फ्यूज़ होता है ब्लैक कलर का, ठीक है, उसके बगल एक 47.2 बाई वन ये जो MCP है मेन कंप्रेसर नंबर वन, उसका Contactor होता है, ठीक। उसके बगल दो छोटे-छोटे Contactor होते हैं, 52.3 बाई फोर और 52.3 बाई फाइव। ये जो दोनों Contactor हैं ये एक्चुअल में 52 बाई फोर एंड 52 बाई फाइव इन Contactor के ऑक्सिलरी Contactor होंगे। इन Contactor के ये क्या होंगे, ऑक्सिलरी Contactor. और इनका यूज़ कब होता है, जब लोड शेयरिंग का होता है तब इन सब का यूज़ होता है। उसके बगल में एक 89.5 नंबर की एक अर्थ फॉल्ट रिले होती है, ठीक है, अर्थ फॉल्ट रिले ये 415 और 110 वोल्ट दोनों के लिए होगी, लेकिन ये सिंगल फेस के लिए होगी, ठीक है। इसको याद करने का तरीका, चूँकि ये HB-1 के बारे में बात हो रहा है तो HB-1 में जो अर्थ फॉल्ट वाली लगी है रिले ये सिंगल फेज़ के लिए है, और जो एच बी टू में लगी रहेगी वो 3 फेज़ के लिए लगी रहेगी। फिर सबसे लास्ट में एक और Contactor होता है, अ, 54.2 बाई वन। ये क्या होता है, मशीन रूम ब्लोअर। आपको पता है मशीन रूम ब्लोअर टेम्परेचर के हिसाब से चलती है, ठीक है। तो ये टाइम रिले Contactor होता है, और चूँकि HB-1 में लगी है तो एम आर बी वन का है। तो इस टाइप का ये जो HB-1 है, इसमें ऊपर जो शीशे के ग्लास के अंदर लगे रहते हैं वो इतनी फंक्शन होते हैं। उसके बाद अब जिसकी हमें ज़रूरत है MCB वाली, तो पहले लाइन में आपको 3 फेज़ 415 वाली MCB लगी रहेंगी। कौन-कौन उसका सीरियल होता है, सबसे पहले लगा होगा 62.1 बाई वन, आपको पता ही है किसका होता है, टी एफ ऑयल पंप का, ठीक। उसके बाद लगा होता है 63.1 बाई वन, ये किसका लगा होता है, आपको पता है इसका एस आर ऑयल पंप। इसकी एक वीडियो पड़ी है कि ऑक्सिलरी कन्वर्टर 1 2 3 से कौन-कौन सी चलती हैं, तो उसमें इसके बारे में डिटेल है कि इनका कहाँ क्या काम है, कहाँ लगी है, MCB नंबर, वो सारा उसमें डिटेल है। उसके बाद 47.1 बाई वन है, ये आपको पता है एम सी पी नंबर 1 का ये MCB होता है। उसके बाद लगा होता है 53.1 बाई वन, ये होता है टी एम बी वन का MCB होता है। उसके बाद लगा होता है 55.1 बाई वन, ये स्क्वेंजिंग ब्लोअर 1 का होगा, ठीक है। और उसके बाद सबसे लास्ट में लगा होगा 59.1 बाई वन, ये ओ सी बी वन का MCB लगा होगा। और ये जो स्क्वेंजिंग ब्लोअर है, स्क्वेंजिंग ब्लोअर का क्या काम होता है कि फ़िल्टर के धूल कणों को बाहर निकालना। तो ये टी एम बी और ओ सी बी दोनों के धूल कणों को ये बाहर निकालेगी, ठीक है। ये और फिजिकली ये कहाँ लगी होती है, टीएमबी के बगल में लगी होती है, ठीक। फिर उसके बाद सेकेंड रो जो आता है उसमें सिंगल फेज 415 और 110 दोनों की एमसीबियाँ लगी होती हैं। उसमें देखिए किस हिसाब से सीरियल से रहेगा। सबसे पहले 54.1 बाई 1 लगा रहेगा। 54.1 बाई 1 क्या होता है, मशीन रूम ब्लोअर 1 का। उसके बाद लगा होता है 56.1 बाई 1, ये इसका स्क्वेंजिंग ब्लोअर है एमआरबी का, तो ये इसका, इसका स्क्वेंजिंग ब्लोअर हुआ। अब उसके बाद आपके जो कैब हीटर वगैरह है और फ़ैन वगैरह है उसकी लगी होती है, ठीक है। तो सबसे पहले लगा होगा 69.61, ये होता है कैब वेंटिलेशन ब्लोअर, ठीक। उसके बाद 69.62 ये होता है कैब हीटर का, और 69.71 ये होता है कैब फ़ैन का। तो ऊपर 3 फेज़ वाली MCB लगी होती है, नीचे सिंगल फेज़ वाली होती है। देखने में बनावट, चूँकि ये 3 फेज़ का है तो ये तीन एम सी बियाँ एक ही में ऐसे लगी होती हैं और एक साथ ही ऑपरेट होंगी। और जो सिंगल फेज़ वाली होगी वो केवल एक MCB इस टाइप की लगी होगी या रोटेटिंग वाली लगी होगी, ठीक है। अगर अप डाउन वाली होगी ए बी बी टाइप की तो ऐसे होगी, और वरना रोटरी वाली होगी। और जो ऊपर लगी होंगी 3 फेज़ की वो तीन एक साथ ऐसे ऑपरेट होंगी, ठीक है। उसके बाद फिर नीचे फिर शीशे में बंद कुछ चीज़ें लगी होती हैं, उसमें होता है 52 बाई 4 और 52 बाई 5। जैसा कि हमने बताया ये ऑक्सिलरी कन्वर्टर के Contactor होते हैं, ठीक है। ये भी ऑक्सिलरी कन्वर्टर के Contactor हैं। तो इसमें आपको कुछ करना नहीं रहता और ये शीशे में ऐसे बंद भी रहेंगे, इसमें आपको कुछ करना नहीं है। आपको जो HB-1 HB-2 में काम है वो आपको इन्हीं MCB को ही देखना रहता है शुरुआत में, जब लोगों का चार्ज लेते हैं कि सारे MCB ऑन हो। अगर MCB कोई ट्रिप है या ट्रबल शूटिंग में उसको रीसेट करना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, VCB हमको ओपन करके ही इसको हमको रीसेट या ट्रिप कराना पड़ेगा, ठीक है। और बाकी जो शीशे के अंदर है इनमें आपको कुछ करना नहीं है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि कौन किस काम के लिए है, ताकि कोई कोई एबनॉर्मेलिटी होती है तो आप समझ सकें। साथ ही साथ ये जो MCB रहती हैं इस पे नंबर के साथ ही ये लिखा भी रहता है कि ये किस चीज़ की है, ठीक। और इस ऑक्सिलरी जो कि 415 और 110, ठीक है, तो 3 फेज़ 415 आपको पता है। 3 फेज़ 415 को सप्लाई कहाँ से मिलती है, बर 1 बर टू एंड थ्री से। लेकिन ये जो सिंगल फेज़ वाली होती है, सिंगल फेज़ 415 और 110 वोल्ट वाली, इसको मिलती है ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर से। ये जो ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर है ये एच बी वन के एच बी वन के या तो नीचे लगा होगा या इसके पीछे लगा होगा। और ये जो ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर है ये इसका इनपुट जो होता है वो एक हज़ार वोल्ट, एक हज़ार वोल्ट एसी लेता है और आउटपुट कितना करता है, ये करेगा आ, सिंगल फेज़ ही 415 और सिंगल फेज़ 110 वोल्ट एसी, ये इसका आउटपुट होता है। ठीक है, और ये लगा कहाँ है, एच बी वन के नीचे या उसके पीछे। ये ऑक्सिलरी ट्रांसफार्मर उसी से ये सिंगल फेज़ 415 और सिंगल फेज़ 110 वाली आपकी जो ऑक्सिलरियाँ हैं वो चलती हैं। तो उम्मीद करते हैं कि इस तरह आप एच बी वन में लगे सभी एम सी बी और Contactor और अर्थ फॉल्ट रिले के बारे में आपको जानकारी हो गई होगी। धन्यवाद।